दोस्तो अचीत कुमार की मच वीटेट फिल्म वली माई को लेकर एक ओर अपडेट निकलकर सामने आई है दोस्तो आपको बता दे कि फิल्म की बुकिंग को काफी ज़्यादा क्रेज चल रहा है एद तो क Cub시 की लिए काफी ज़्यादा मारा मारी हो रही है और साउथ के तो कई छेतरों में फिल्म को लेकर टिकेट्स मिल ही नहीं पा रहा हैं लोगों ने अलरेडी सारे शोज बुक कर लिये हैं दोस्तो आपको बता दे कि फिल्म की बुकिंग बहुत ही शांदार लेवल पर चल रही है और आज यानि की 20 तारिक से फिल्म वली माई की बुकिंग शुरू हो चुकी है हिंदी में भी जी हाँ दोस्तो आपको बता दे कि फिल्म वली माई के लिए हिंदी में भी एडवांस बुकिंग आज से चालू हो गई और फिल्म को अच्छा खासा रेस्पॉंस देखने को मिल रहा है अल्रेडी पहले दिन ही कई जगहों पर 30-40 परसेंट की बुकरी हिंदी में भी हो चुकी है तो देखने वाली बात ये होगी कि आने वाले चार दिन के अंदर भी फिल्म के एडवांस बुकिंग इसी तरह चलती है या फिर कम होती है देखने वाली बात ये होगी तो दोस्तों आपको बता दे कि फिल्म वली माई जो की थाला अजीत कुमार की मच आवेटेड एक्शन थ्रिलर फिल्म है जिसमें हमें बॉलिवट एक्ट्रेस हुमा कुरेशी भी साथ में नजर आने वाली है ये फिल्म काफी लंबे वक्त से बन रही थी और फिल्म में शांदार stunt action scenes दिखाए गए हैं दोस्तों आप इस फिल्म का इंतजार कर रहा है या नहीं हमें कमेंट्स करके ज़रूर बताइए गर इस फिल्म को लेकर आपने booking की है या नहीं अब तक ये भी हमें ज़रूर बताइए दोस्तों फिल्म 24 तारिक को थेटर्स में रिलीज हो जाएगी और देखना ये होगा कि फिल्म बॉक्स आफिस पर कैसी कमाई करती है क्योंकि फिल्म को अगले ही दिन से बॉलिवर्ट फिल्म गंगू बाई काठियावाडी से कड़ी टक कर देखने को मिलने वाली है क्योंकि गंगू बाई काठियावाडी ये संजय लीला भनसाली की काफी लंबे समय से बन रही फिल्म है तो देखना ये होगा कि फिल्म आलिया भट और थाला अजित कुमार की इस लड़ाई में जीता कौन है तो दोस्तों आप इस विल्म को लेकर बेताब है या नहीं हमें कमेंट्स करके जरूर बता है और नए है तो चैनल को कर दोजी सब्सक्राइब मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक क्लिक वेट पाए